हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बार फिर से pensioners के लिए और जवानों के लिए। हम बात करेंगे जो नए बेनिफिट्स मिलने वाले हैं और अभी जो ताज़ा ताज़ा जो एमओयू साइन हुआ है, इसमें ना सिर्फ जवानों का बल्कि pensioners के लिए भी जो है ये एमओयू साइन किया गया है। और जैसा कि हर वीडियो में हम जो है मैं आपको ऑफिस की ऑर्डर कॉपी दिखाता हूँ, इस वीडियो में भी हम बात करेंगे क्या ये लेटेस्ट ऑर्डर है और किस तरीके से ये सभी जवानों और pensioners के लिए जो है बेनिफिशियल है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और दोस्तों, जो भी आप वीडियो देखते हैं उसको कंफर्म ज़रूर करें, जिससे कि आपको हमेशा सही जानकारी मिल सके। तो इसको ज़रूर जो है ऑफिस ऑर्डर को ज़रूर चेक करें, उसके बाद ही इसको अपना डिसीजन लें। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको सीधे सीधे दिखाता हूँ आज का जो है ऑफिस ऑर्डर। और इसमें आप देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है उसके साथ जो है एमओयू रिन्यूअल हुआ है। और आप देख सकते हैं कि ये 11 जुलाई 2021 को जो है एक्सपायर हुआ था, जो पहले मेमोरेंडम था, और अब इसको रिन्यू कर दिया गया है 14 दिसंबर 2021 for further period of three days, three years. तीन साल के लिए इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। Many features have been enhanced and benefited benefits are now being extended to pensioners. जो बहुत सारे फीचर्स जो है उसको इन्हेंस किया गया है। और आप जानते हैं कि बैंक जो फीचर्स देता है वो कस्टमर की बेनिफिट्स के लिए होता है। और अब जो है, जैसा कि हमने बात किया था पहले, ये जवानों के लिए, सर्विंग एम्प्लॉयज़ के लिए था। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे कि इसको एक्सटेंड कर दिया गया pensioners के लिए भी, विच वॉज नॉट एग्जिस्टिंग. जो पहले एमओयू साइन किया गया था जो 11 जुलाई को एक्सपायर हुआ था, उसमें ये नहीं था। The detailed features of defence salary package which are applicable, और ये 4 जनवरी से, जैसा कि हमने बताया कि ये जो नए बेनिफिट्स हैं वो जनवरी 2022 से और वो 4 जनवरी 2022 से जो है एप्लीकेबल होंगे। इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं। कुछ इंपॉर्टेंट फीचर यही है कि जो स्पाउस है, चिल्ड्रन है, पेरेंट्स हैं and siblings are eligible to open four S B I रिश्ते, एक फैमिली अकाउंट है वो खोला जा सकता है।
विथ नो मिनिमम बैलेंस। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इसमें कोई मिनिमम बैलेंस की ज़रूरत नहीं है। और ये बेनिफिट जो है ना सिर्फ सर्विंग को, ये फैमिली pensioners को भी जो है एप्लीकेबल है। और the benefits of DSP accounts are available only at DSP category account. और ये वाला जो बेनिफिट है वो सिर्फ डीएसपी कैटेगरी अकाउंट के लिए ही एप्लीकेबल है। और इसमें अलग-अलग फीचर्स हैं जो कि जो भी आप कैटेगरी यूज़ करते हैं, गोल्ड, डायमंड, प्लेटिनम, उसके हिसाब से बैंक आपको अलग-अलग जो है सुविधाएं देगा। और इसमें आप देख सकते हैं same need to be verified by the pensioner through passbook और इंटरनेट बैंकिंग। तो जो भी आपको प्लान लेना है वो आप ले सकते हैं और ये सभी के लिए है। Shaurya family pensioner account, if account is not categorised as DSP, अगर जो अकाउंट है वो डीएसपी कैटेगराइज नहीं है, DSP pension, Shaurya family pension account, तो ये तीन चार अलग-अलग तरह के जो अकाउंट हैं जो आप ओपन कर सकते हैं। Then an application with required document to be submitted at respective branch. उसके बाद से आपको एप्लीकेशन देनी है उस ब्रांच में जो भी आप अकाउंट खुलवाना चाहते हैं। तो दोस्तों नया एमओयू साइन हो गया है और ये अब जो है pensioners से लेके फैमिली pensioners सबके लिए एप्लीकेबल है। स्पाउस, चिल्ड्रंस, इस तरीके से फैमिली अकाउंट भी आप खुलवा सकते हैं। तो दोस्तों ये था pensioners और जवानों के लिए जो है एक अच्छा तोहफ़ा। और ये मेमोरेंडम जो है साइन हो चुका है। पुराना मेमोरेंडम जो है एक्सपायर हुआ तो उसके बाद से जो है एक बार फिर से जो है जनवरी से लागू होगा। और इसमें जो है जो जो pensioners इसका बेनिफिट लेना चाहते हैं या फैमिली पेंशन लेना चाहते हैं अब वो आसानी से ले सकते हैं। और अलग-अलग इसमें भी कैटेगरीज हैं जिसमें कि आपको बैंक इसके अकॉर्डिंग अलग-अलग सुविधाएं देगा। तो दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी pensioners के लिए और जवानों के लिए। और इसमें आप जो है इस वाले जो लेटर है इसको आप ज़रूर चेक करें और इसमें जो जो पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं उसको आप ज़रूर देखें और इसको ज़रूर जो है वेरीफाई करें। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी pensioners और जवानों के लिए। अगर वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो है दोबारा रिन्यू हो चुका है चौदह दिसंबर का, ये ध्यान रखना है। और ये बेनिफिट जो है अगले तीन साल तक जो है आपको एप्लीकेबल होंगे। Thank you for watching this video.